नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। Chirag पासवान पिछले दिनों आनन फानन में दिल्ली निकले थे, जिसके बाद कल वे पटना पहुंचे। दिल्ली से वापस वे पटना कल आ गए और पटना एयरपोर्ट से ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते नजर आए। साथ ही साथ बीजेपी सरकार को भी आड़े हाथों लिया। Chirag पासवान ने बढ़ती महंगाई के खिलाफ आवाज उठाने का कल काम किया, जिसके बाद से राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। Chirag पासवान आज से फिर से आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत कर दिए हैं। आज आशीर्वाद यात्रा के तहत Chirag पासवान Katihar पहुंचे और Katihar पहुंचने के बाद Chirag पासवान का जोरदार स्वागत किया गया। जी हां, आज से उन्होंने अपने आशीर्वाद यात्रा का दूसरा चरण शुरू कर दिया है। दूसरे चरण में आशीर्वाद यात्रा के तहत Chirag पासवान Katihar पहुंचे, जहां उनका जोरदार स्वागत किया गया लोजपा के समर्थकों के द्वारा, नेताओं के द्वारा। Chirag पासवान के स्वागत में पंजाब बैंड को बुलाया गया, ढोल नगाड़े बजाए गए और भव्य तरीके से स्वागत किया गया। बता दें कि इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए Chirag पासवान ने साफ कहा कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है आज की तारीख में मेरे साथ कौन है और कौन नहीं है। मेरी प्राथमिकता केवल आशीर्वाद यात्रा है और मध्य अवधि चुनाव की तैयारी।
बहरहाल आज की तारीख में मेरी प्राथमिकता ही नहीं है कि कौन मेरे साथ है कौन नहीं। जब अपनों ने ही साथ छोड़ा तो अभी दूसरे के ऊपर उंगली उठाने का कोई फ़ायदा है नहीं। फिलहाल मेरी प्राथमिकता सिर्फ ये आशीर्वाद यात्रा है और आगामी मध्यावधि चुनाव की तैयारी।
आप समझ सकते हैं कि Chirag पासवान मध्य अवधि चुनाव की तैयारी कर रहे हैं अपने आशीर्वाद यात्रा के दौरान और लोगों से मिलकर वह दिखाना चाहते हैं अपने चाचा को कि लोजपा का असली हकदार कौन है, अपनी ताकत का पहचान करवाना चाहते हैं अपने चाचा पशुपति कुमार पारस को Chirag पासवान इस यात्रा के तहत, इस आशीर्वाद यात्रा के तहत। तो समझ सकते हैं कि फुल एक्शन मोड में है Chirag पासवान और मध्य अवधि चुनाव की तैयारी में जुट गए हैं अभी से ही। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।